हाय एवरीवन, नमस्कार, जय जगन्नाथ। कैसे हो आप सब? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक recipe. आ, मैं आज बनाने के लिए जा रही हूँ CRAB का Gravy, जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। ये बहुत ही डिफरेंट स्टाइल में बनता है। ये CRAB CURRY CURRY का recipe मैं मेरी फ्रेंड के घर ट्राई की थी, वो बहुत अच्छी से बनाई थी, तो मैंने आके घर में भी ट्राई किया तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो इसीलिए सोची कि आपके साथ मैं ये recipe शेयर करती हूँ। एंड ये वाला recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही पसंद आएगा आपको। तो चलिए आज का ये CRAB वाला recipe स्टार्ट करते हैं। पहले देख लीजिए CRAB को कैसे कट करते हैं एंड क्लीन करते हैं। ये जो मैं CRAB लेके आई हूँ वो भैया, वो शॉप में ही वो भैया क्लीन कर रहे थे, तो वहीं पे मैंने video ले ली थी। ऐसे भी मुझे भी क्लीन करना आता है, बट यहाँ पे ये यहाँ पे शॉप में क्लीन करके ही देते हैं, वो एक अच्छी चीज़ है। तो ऐसे उन्होंने क्लीन करके अच्छे से दिए हैं। आप देख लीजिए कैसे क्लीन करना चाहिए, CRAB को कटिंग कैसा होता है। तो इसलिए आपको ये video मैंने शेयर की हूँ कि आपको देख के थोड़ा आइडिया होगा कि CRAB कैसे कट करें। आप घर में कट कर रहे हो तो ये आपको ज़रूर हेल्प करेगा ऐसे कट करने के लिए। तो देखिए ये उन्होंने ऐसे कट करके मुझे दिए हैं, बट ये वाला ऐसे ही नॉर्मल Gravy के लिए ऐसे कट करते हैं, बट मैं जो recipe बना रही हूँ मुझे ये छोटे-छोटे लेग अलग चाहिए एंड ये बड़े लेग मुझे अलग चाहिए। तो इसको मैं एक उसको छोटे-छोटे लेग को कट करके निकाल दूँगी एंड बड़े लेग एंड बड़े जो पीसेस है CRAB का उसको अलग रखूँगी। तो ऐसे मैं छोटे-छोटे लेग को कट कर रही हूँ यहाँ पे। आप चाहो तो सीजर में कट कर सकते हो, नहीं तो नाइफ में भी कट कर सकते हो, बट सीजर में थोड़ा इजी होता है। तो यहाँ पे मैं इसको सारे CRAB को ऐसे कट करके छोटे-छोटे जो लेग से उनको अलग करके रख दूँगी एक प्लेट में। यहाँ पे मैं CRAB को और एक बार अच्छे से धो ले रही हूँ। एंड ये जो छोटे-छोटे लेग्स में अलग करके रखी थी, इसको एक मिक्सी जार में डाल के इसका एक अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। पहले पा-, बिना पानी का थोड़ा सा मिक्सी में चला लेंगे, फिर उसके बाद थोड़ा सा पानी दे के इसको चलाएंगे।
एंड यहाँ पे ये वाला पेस्ट अच्छे से बनकर रेडी है। इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे हम लोग और उस, उसको स्पून के मदद से थोड़ा अच्छे से मिक्स कर देंगे, जैसे कि जो उसका हार्ड पार्ट है वो अलग होके नीचे बैठ जाए। एंड ये जो CRAB का वाइट पोर्शन है, जो वाइट जूस जो है अंदर का, वो हम इसको अलग निकाल कर रख देंगे। क्रैब्स का बहुत हेल्थ बेनिफिट रहता है, ये हमारे बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो चलिए इसको अलग करके मैं रख देती हूँ साइड में।
एंड यहाँ पे मैं मसाले के लिए ली हूँ, ये कोकोनट पील करके ली हूँ and sesame seeds one and half spoon. मेरे पास होल कोरिएंडर नहीं था तो मैं यहाँ पे पाउडर यूज़ कर रही हूँ वन वन स्पून का, बड़ा स्पून का, वन स्पून का। तो आप चाहो तो ये होल वाला भी ले सकते हो, होल वाला लो तो अच्छा रहता है, बट मेरे पास नहीं था तो मैं ये पाउडर ले रही हूँ। एंड यहाँ पे ली हूँ क्यूमन वन स्पून एंड दो टुकड़े दालचीनी का एंड पाँच छः छः काली मिर्च, ब्लैक पेपर। एंड यहाँ पे ओनियन दो मीडियम साइज़ के ओनियन को मैं फ्राई करके ली हूँ। एंड थोड़ा सा एक टुकड़ा अदरक को काट कर ली हूँ। एंड गार्लिक चार, ये बड़े बड़े गार्लिक है इसलिए मैं चार ली हूँ। एंड थोड़ा सा धनिया पत्ता, मतलब थोड़ा सा जितना देख पा रहे हो आप उतना, इसको एक अच्छा अच्छा सा पेस्ट बना देंगे।
इसको थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको अच्छा सा पेस्ट बना देंगे। ये हमारा पेस्ट रेडी है, इसको साइड में रख देते हैं एंड नेक्स्ट प्रोसेस के लिए चलते हैं। यहाँ पे मैं वो CRAB में थोड़ा सा हल्दी पाउडर एंड थोड़ा सा सॉल्ट डाल के इसको ऑयल में फ्राई करने के लिए रेडी कर रही हूँ। तो ये वाला आप हल्दी ना एंड नमक डाल के ऐसे मिक्स करके फ्राई कर सकते हैं, नहीं तो आप कच्चा भी Gravy में डाल सकते हैं। दोनों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, ऐसे नहीं कि फ्राई करो, बट मैं फ्राई करके डाल रही हूँ, आप कच्चा डालना चाहोगे तो वो कच्चा भी अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लेके इसको थोड़ा सा फ्राई करूँगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा कम ही मुझे फ्राई करके इसका जैसे रेड कलर दिखे वैसे उतना तक ही मैं फ्राई कर लूँगी।
यहाँ पे मैं सेम कढ़ाई में और थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ। उसके बाद मैं डालूँगी रेड चिली पाउडर दो स्पून भर के एंड वन स्पून हल्दी पाउडर। वो video मेरे से मिस हो गई जब मैं डाली थी, तो उसके बाद मैं डायरेक्ट मसाला डाल दी हूँ। तो ओनली हल्दी एंड रेड चिली पाउडर ही मैं डाल के उसके बाद मसाला डाल दी हूँ। मसाला डाल के उसको अच्छे से मिक्स करेंगे, उसे उसको अच्छे से टाइम दे के भुना भुनेंगे उसको। तो यहाँ पे अच्छे से मैं भुनाई कर रही हूँ। भुन मतलब और कोई भी मसाला इसमें डालने का कोई ज़रूरत नहीं है, उसी मसाला पेस्ट को ओनली हम लोग भुनेंगे ऑयल में, जैसे उसका जो ऑयल लूज़ आउट होने लगे। तो यहाँ पे मसाला अच्छे से भुनाई हो गई है एंड इसी में मैं थोड़े से डाल रही हूँ गरम मसाला पाउडर। आप चाहो तो ओनली गरम मसाला पाउडर डाल सकते हो, नहीं तो कोई भी सब्जी मसाला डाल लो, और कोई भी पाउडर डालने का ज़रूरत नहीं, ओनली सब्जी मसाला, नहीं तो गरम मसाला कोई भी एक पाउडर डालिए। ज़्यादा हम लोग मसाला यूज़ करेंगे तो जो उसका जो CRAB का जो खुद का जो टेस्ट होता है वो कम हो जाता है, इसलिए हम लोग ज़्यादा मसाला का यूज़ नहीं करेंगे। तो इसको और थोड़े थोड़ा सा मैं मिक्स करके भुन भून ली हूँ मसाला डाल के। उसके बाद में हम लोग डाल देंगे ये जो CRAB को हम लोग मिक्स मिक्सी में ग्राइंड करके जो पानी निकाले थे, वो वो वाला CRAB का मीट जो पानी था वो हम लोग डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा डाल के हम लोग मिक्स करते जाएंगे, जैसे अच्छे से मिक्स हो जाए। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ही डाल के मिक्स कर रही हूँ। थोड़ा सा भुनने के बाद और जो CRAB का और थोड़ा सा पानी था मैं सारा डाल दूँगी उसको। एंड Gravy के लिए जितना पानी चाहिए और एक्स्ट्रा पानी भी ऐड कर दूँगी। ये पानी काफ़ी नहीं होगा Gravy के लिए, तो मैं और थोड़ा सा CRAB CRAB की Gravy के लिए मैं पानी ले लूँगी। आप आपको जितना पानी चाहिए उतना Gravy के लिए पानी ले लीजिए। तो ये थोड़ा आप जैसे खाली भी ऐसे सूप के जैसा पी सकते हो, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो थोड़ा Gravy ज़्यादा रखोगे तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं और थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। यहाँ पे मैं Gravy में जितना पानी को देख के जितना सॉल्ट ऐड करना है वो ऐड कर दी हूँ। एंड उसको अभी ढक्कन लगा के अच्छे से इसको बॉईल होने देंगे। एक बार बॉईल होने के बाद इसमें हम लोग जो CRAB फ्राई करके रखे थे, आप चाहो तो यहाँ पे कच्चा ऐसे ही CRAB डाल सकते हो। मैं यहाँ पे फ्राइड CRAB डाल रही हूँ। तो इसको डाल के मिक्स कर देंगे एंड और थोड़ा पाँच दस मिनट के लिए फिर से कवर करके कुक करेंगे, जैसे अच्छे से कुक हो जाए। यहाँ पे हमारा CRAB के CURRY बनकर रेडी है। अच्छे से बॉईल हो गया है, अच्छे से कुक हो गया है। अभी गैस को कर देते हैं बंद एंड उसके ऊपर डाल देती हूँ थोड़ा सा हरा धनिया।
तो देखिए CRAB Gravy भी बहुत अच्छा दिख रहा है, ऑयल भी ऊपर अभी आ गया है, जो कलर दिख रहा है बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो अभी बनकर रेडी हो गया हमारा CRAB Gravy. होप आपको ये recipe बहुत अच्छा लगा होगा। एंड ये CRAB के भी आप राइस के साथ खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रहता है। एंड जिस जिन लोगों को अस्थमा है उनके लिए बहुत ही अच्छा है ये CRAB Gravy. एंड ये जो Gravy होता है आप आराम से CRAB पीस के बिना भी इसके जो Gravy को आराम से सूप के हिसाब से पी सकते हो। ये बहुत ही testy होता है, आप एक बार घर में बना के ज़रूर try kijia. आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर आज के लिए रहती हूँ, फिर मिलते हैं और एक video के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय जगन्नाथ, बाय बाय।